हेलो गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों अभी जो है कि मैं मोटर चालू किया हूं, इस कुएं में मोटर है, यहाँ पर पाइप देख सकते हैं, ये जो ब्लैक कलर की पाइप है, इसी के ज़रिए जो है कि नीचे मोटर बैठा हुआ है, जिसे यहाँ पर गत्तास बोला जाता है। और यहाँ पर देख सकते हैं ये तार है, बिजली का तार है, तो जो कि अंदर ऐसा मोटर है कि मतलब वो पानी में ही डाल दो तो उसे कोई दिक्कत नहीं है। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कैसा मोटर है। ये देख सकते हैं, यही मोटर है, ये देखिए, इसको गत्तास बोला जाता है यहाँ पर। तो यही जो है कि मोटर है, यहाँ से जो है कि पाइप लगा हुआ है, इधर से पानी निकलता है इसका। और यहाँ पर देख सकते हैं ये तार है, टेप से इसको बांधा गया है ताकि पानी से कोई दिक्कत ना हो। और बहुत ही बढ़िया व्यवस्था है, इसमें पानी का कोई चांस नहीं है। और यहाँ से जो है कि पानी उठाता है, यहाँ पर दिखाई देता होगा। तो कुछ इस प्रकार से जो है कि मोटर देख सकते हैं, यह एक और है यहाँ पर। तो ये दोनों जो है कि ख़राब हो चुका है, ये दोनों ये दोनों ख़राब हो चुका है। और जब भी ख़राब हो जाता है तो यहीं पर जो है कि रख दिया जाता है। तो जब भी जब भी मैं मोटर चालू करता हूं तो मैं यहीं पर बैठता हूं, ये नहीं है कि मैं इधर उधर जाता हूं, कहीं और चला जाता हूं, मैं यहीं पर बैठता हूं। लेकिन जब पानी ख़त्म हो जाता है तब जा कर के मैं तुरंत बंद कर देता हूँ। मैं इसीलिए बैठता हूँ कि पानी ख़त्म हो जाए तो मैं तुरंत बंद कर सकूँ, क्योंकि ज़्यादा देर होगा तो शायद ख़राब हो सकता है। लेकिन फिर भी मान लीजिए कि मोटर है, पानी में रहता है, तो कभी ना कभी तो ख़राब होना ही है। पाँच महीना, छः महीना या एक साल पे ख़राब होना ही है। तो ख़राब हो जाता है तो मालिक सारा दोष हमको देता है कि तू जो है कि भूल गया होगा। अरे मैं भूल कैसे जाऊंगा, मैं यहाँ बैठा हूँ, पानी गिर रहा है, मैं देख रहा हूँ, मैं किस लिए बैठा हूँ? इसीलिए तो बैठा हूँ। मेरा काम क्या है? मेरा काम तो यही है ना कि पानी को देखना है, जब बंद हो जाएगा तो इसको बंद करना है। चालू करके यहाँ बैठा हूँ सारा काम को छोड़ करके। इसलिए मैं शाम को या सुबह को एक ऐसे टाइम पे चालू करता हूँ कि मुझे और कोई काम नहीं रहता है, तभी मैं चालू करता हूँ, वैसे मैं चालू नहीं करता हूँ। लेकिन फिर भी यार अगर ये ख़राब हो जाता है तो मालिक मुझे ही दोष देगा कि तू जो है कि भूल गया है, तू भूल गया होगा, बंद नहीं किया होगा मोटर को। मैं यार कभी भी नहीं भूला हूँ, कभी भी नहीं भूलता हूँ। ये मोटर जो है कि अपने मर्ज़ी से ख़राब होता है।
ये नहीं है कि मेरे गलती से ख़राब होता है। मैं अब बताइए, यहाँ पर बैठा हूँ, अभी देखिएगा, यहाँ पर बैठा बैठा रहूँगा, जब ही पानी ख़त्म होगा, यहाँ जब कुएँ में गिरता है पानी तो सुनाई देता है, यहाँ मेरे पास तक सुनाई भी दे रहा है। और दिख देख सकते हैं वो कुआँ है, उसी में पानी गिर रहा है। यहाँ से जो है कि कैमरा में नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन मुझे दिखाई दे रहा है और पानी गिर रहा है, उसकी आवाज़ भी आ रहा है। तो जैसे कि आप लोगों ने देखा कि पानी वहाँ पे गिर रहा था, तो इसी तरह से जो है कि गिरता रहेगा। जब पानी कम हो जाता है, यानी कि पूरा ख़त्म नहीं, जब थोड़ा थोड़ा गिरने लगता है तभी जो है कि मुझे बंद करना रहता है और तभी जो है कि मैं बंद करता हूँ। और कभी भी ऐसा नहीं होता है कि मैं यहाँ से छोड़ करके चला जाता हूँ। लेकिन एक प्रॉब्लम है, जब मालिक का कोई काम रहेगा तो मुझे बुलाएगा, और बुलाता है तो कभी भी ये नहीं कहता है कि आओ ताल, कहता है सराय ताल सराय ताल। मैं क्या कर रहा हूँ क्या नहीं कर रहा हूँ मैं बताता भी हूँ, मैं पानी चला रहा हूँ, सगल गतास किया हूँ, मोटर चल रहा है, लेकिन नहीं, खल्ली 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 मोटर ताल ताल। तो मैं क्या करता हूँ, मैं भी फिर भी छोड़ करके नहीं जाता हूँ, क्योंकि वहाँ जाऊँगा कब तक काम कराएगा, क्या काम कराएगा, तब तक पानी ख़त्म हो जाएगा। मैं यहाँ से बंद करके जाता हूँ, तुरंत बंद कर देता हूँ। भाई जब बुला रहा है तो मैं बंद करके जाता हूँ, पानी भले ही गिरता रहेगा तभी भी बंद कर देता हूँ। तो इसमें खासियत ये है दोस्तों कि ये कुआँ का पानी जो है ना ख़त्म हो जाता है, बहुत ही जल्द ख़त्म हो जाता है। आधा घंटा चलेगा, आधा घंटा के बाद पानी ख़त्म हो जाता है, उसी लिए बंद करना पड़ता है। यहाँ पर यह सिस्टम नहीं है कि जब तक चलाओ तब तक चलता रहेगा। अपने इंडिया में तो जब तक चलाओ तब तक चलता रहेगा, लेकिन यहाँ पर क्या होता है ना कि आधा घंटा चलेगा, इसमें का पानी ख़त्म हो जाएगा तो फिर बंद करना पड़ता है। आखिर में देखिए दोस्तों, वही हुआ जो हम कह रहे थे। मैं कह रहा था कि मैं चालू मोटर करता हूँ तब मालिक बुलाने लगता है कभी-कभी, तो आज देखिए फिर बुलाने लगा, बोल रहा है कि ताल सराही ताल, तो मुझे जाना पड़ेगा, मोटर को बंद कर देता हूँ। पानी अभी गिर रहा है, अभी तो पानी बहुत होगा कुआँ में, अभी ज़्यादा देर नहीं हुआ है हमको स्टार्ट किए, अभी थोड़ी देर में स्टार्ट किया हूँ। तो क्या करें, हमें जाना पड़ेगा। अब मैं बंद कर देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं ये है स्विच, तो मैं बंद कर दिया यहाँ से और मुझे मुझे जाना पड़ेगा, क्योंकि भाई जाएंगे नहीं तो बोलने लगेगा। वो बोलता है तो कभी भी बुलाता है तो सराय सराय, मतलब जल्दी आ, ये नहीं बाकी का करत हले का नहीं करत हले। कभी कभी इधर पानी भी चलाता रहता हूँ तो भी पानी को बंद करके छोड़ छाड़ करके जाना पड़ता है।
तो मैं चल करके आप लोगों को दिखाता हूँ कि किस लिए बुला रहा है मालिक, क्या काम है। वो ये भी कह सकता था कि ये काम आकर के कर देना, नहीं भाई बुलाएगा तो तुरंत करना पड़ेगा जा कर के। चलिए देखते हैं क्या काम करना है। अब वीडियो को तो ऐसे लेकर के नहीं जा सकते हैं, बंद करना पड़ेगा, वहाँ पर जो काम करना रहेगा वो दिखाएंगे।
हाँ तो देख सकते हैं दोस्तों, इसी नींबू में और अनार में और दो खजूर का पेड़ है, मैं अंदर से आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही शानदार फरा हुआ है, बहुत सारा नींबू टूट गया है और बहुत सारा नींबू है। ये देख सकते हैं पक रहा है, अब पीला हो रहा है तो इसका मतलब ये पक रहा है। तो बहुत सारा टूट गया है, अभी भी बहुत सारा इस पे है, आप देख सकते हैं, इधर भी इधर भी देख सकते हैं और ऊपर भी बहुत सारा है जो कि दिखाई नहीं देता होगा। उधर साइड से भी दिखाते तो बहुत सारा दिखाई देता। तो यहाँ पर देख सकते हैं नींबू मतलब काफ़ी ज़्यादा फरता है, ये देखिए। और मैं आप लोगों को दिखा दूं कि इधर के तरफ अनार है, अनार तो सारा टूट गया है, बहुत खट्टा लगता है दोस्तों, खाने लग रही है। देखिए पक करके फट गया है, फटने के बाद सारा दाना जो है कि इसमें से गिर गया है। यहाँ का अनार कितना भी पक जाता है लेकिन खट्टा ही लगता है। तो दोस्तों हम जो है कि पानी चलाने के लिए यहीं आए हुए हैं और यहाँ पर मालिक बुलाया है पानी चलाने के लिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे किसी अगले वीडियो में। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा।